नमस्कार, मेरा नाम है अमिताभ और Drishti ias के इनडेप्थ श्रृंखला में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज विश्व के एक खास हिस्से में वहां के लोग साक्षी होंगे सूर्य ग्रहण के, और वो भी सामान्य सूर्य ग्रहण नहीं बल्कि पूर्ण सूर्य ग्रहण के। दरअसल अमेरिका, मैक्सिको और Canada के क्षेत्र में आज यानी 8 अप्रैल को पूर्ण सूर्य ग्रहण की घटना होने वाली है। ऐसे में ये पूर्ण सूर्य ग्रहण अपने आप में एक विशेष घटना होती है। वो क्यों विशेष होती है, इस पूरे संदर्भ को हम समझेंगे। साथ ही यह समझेंगे कि सूर्य ग्रहण क्या होता है, कैसी परिस्थितियों में सूर्य ग्रहण लगता है, इसके अलावा ये सूर्य ग्रहण क्यों खास है, क्यों दुर्लभ है, इस बात को भी हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे। तो आज लगने वाला सूर्य ग्रहण इतना दुर्लभ क्यों है, शीर्षक के तहत हम चर्चा के बिंदुओं को देख लेते हैं जिसके अंतर्गत इस पूरे के पूरे संदर्भ को हम समझेंगे। बात खबर की करेंगे, चर्चा में क्यों है इसको जानने के बाद क्या होता है सूर्य ग्रहण इसको पहले समझ लेंगे। फिर कितनी बार लगता है एक साल में अमूमन सूर्य ग्रहण, इसको देखेंगे, और क्यों दुर्लभ है ये पूर्ण सूर्य ग्रहण, इस पर विचार करने के साथ अंत में हम अभ्यास प्रश्न की तरफ चलेंगे। आपको बता दें कि सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र 1 के भूगोल खंड से इसको आप जोड़ के देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें अगर अब तक आपने नहीं किया है, ताकि हमसे आप जुड़ सकें और हमारी जानकारी आप तक पहुंच सके। बात खबर की करेंगे। खबर the Indian express की है। What makes today's total solar eclipse so rare. आज के इस सौर्य जो ग्रहण लग रहा है ये विशेष क्यों है, रेयर क्यों है, दुर्लभ क्यों है, इस खबर के आलोक में आज की चर्चा की शुरुआत करेंगे। तो चर्चा में क्यों है सबसे पहले इसको देख लें। दरअसल आज यानी 2024 का ये 8 अप्रैल को लगने वाला सूर्य ग्रहण पहला सूर्य ग्रहण है। एक तो ये खास बात है। दूसरी बात यह है कि इसके साक्षी होंगे मैक्सिको, संयुक्त राज्य अमेरिका और Canada. अर्थात मैक्सिको, यूनाइटेड स्टेट और Canada इस क्षेत्र में, इस क्षेत्र को हम उत्तरी अमेरिका का क्षेत्र कहते हैं, यहां के लोग इस सूर्य ग्रहण के साक्षी होंगे। और विशेष इसलिए है क्योंकि एक खास जगह पर जब इस प्रकार का पूर्ण सूर्य ग्रहण देखा जाता है तो उसके 400 वर्षों के बाद इस क्षेत्र में दोबारा ऐसा सूर्य ग्रहण देखा जा सकेगा, इसलिए यह बहुत दुर्लभ है। अमूमन सूर्य ग्रहण 18 महीने के बाद लगता है, लेकिन एक पर्टिकुलर स्थान पर जहां सूर्य ग्रहण देखा जाता है उस स्थान की अगर बात करें तो वहां 400 वर्षों बाद ही इसकी पुनरावृत्ति हो सकती है। रॉयल म्यूजियम ग्रीनविच कहता है कि एक बार पूर्ण सूर्य ग्रहण देख लिया तो उस भाग में अगले 400 वर्षों बाद ही इसकी पुनरावृत्ति होगी। इस लिहाज से इस एरिए की वर्तमान जो जनरेशन है या उसके बाद की हम कहें 4-5 जनरेशन दोबारा इस अनुभव को उस पर्टिकुलर एरिया में तो नहीं कर पाएगी। इस लिहाज से महत्वपूर्ण है और चर्चा में है। तो आइए देखते हैं सबसे पहले कि क्या होता है सूर्य ग्रहण। बात सूर्य ग्रहण की करेंगे तो किसी भी स्थान के ग्रहण का मतलब होता है कि वो चीज पर्टिकुलर, अगर सूर्य ग्रहण की बात होगी तो इसमें सूर्य नहीं दिखेगा, चंद्र ग्रहण की बात होगी तो चंद्र नहीं दिखेगा। बात सूर्य ग्रहण की हो रही है तो देखिए यहां पर पृथ्वी है, ये स्थिति पृथ्वी की है और यहां पर सूरज है। सूरज और पृथ्वी के बीच में, अर्थात हम पृथ्वी पर स्थित हैं, हमारे और सूरज के बीच में अगर कोई आ जाएगा तो एक अवरोध आ जाएगा और वो सूरज का हिस्सा हमें नहीं दिखाई देगा, सूर्य के ऊपर ग्रहण लग जाएगा। तो पृथ्वी और सूरज के बीच में जब भी चंद्रमा आ जाएगा, जैसा आप जानते हैं कि चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा करता है, और जब भी चंद्रमा पृथ्वी और सूरज के बीच में आ जाएगा तो ऐसी स्थिति में सूर्य का प्रकाश पृथ्वी के जिस हिस्से पर नहीं पड़ेगा वहां पर ग्रहण दिखाई देगा। और इस तरह से हम कह सकते हैं कि उस एरिए में पर्टिकुलर दिन में भी अंधेरा हो जाएगा जहां पर सूर्य का प्रकाश दिन में सामान्य रूप से पड़ना चाहिए, वहां पर वो प्रकाश नहीं पड़ेगा और इसी स्थिति को सूर्य ग्रहण कहा जाएगा। तो ये सामान्य परिभाषा है, समझ है सूर्य ग्रहण को लेके। इसके कई प्रकार हो सकते हैं, कई तरह का सूर्य ग्रहण होता है। मुख्य रूप से अगर बात करें तो तीन, कहीं कहीं चार। देखिए कौन कौन से सूर्य ग्रहण होते हैं। तो देखिए पूर्ण सूर्य ग्रहण जो वर्तमान में कंडीशन है उसकी अगर बात करें कि क्या होता है, तो total solar eclipse उसको कहेंगे जब पृथ्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में हो जाएंगे। अर्थात आप जानते हैं ये सूर्य है, सूर्य के बाद ये चंद्रमा है और चंद्रमा के बाद ये पृथ्वी है। ये जब एक सीधी रेखा में आ जाएंगे तो ऐसी कंडीशन में सूर्य का प्रकाश इसके छाया वाले क्षेत्र में जहां पर नहीं पड़ेगा वहां पर ग्रहण की स्थिति होगी। इसकी छाया पृथ्वी के जितने हिस्से में पड़ेगा उस हिस्से में पूरा का पूरा सूर्य अगर नहीं दिखाई देता है, पूरे सूर्य को कवर करने की कंडीशन, ये कंडीशन आप देख रहे हैं total eclipse की कंडीशन होगी। और यह स्थिति तभी बनेगी जब चंद्रमा पृथ्वी के निकट हो। चंद्रमा पृथ्वी के निकट भी होता है परिक्रमा के दौर में और दूर भी होता है। तो जब निकट वाली कंडीशन में होगा तभी ध्यान रखेंगे कि पूर्ण सूर्य ग्रहण की कंडीशन तभी बनेगी। दूसरा होता है आंशिक सूर्य ग्रहण, जिसको कहते हैं partial solar eclipse. आंशिक सूर्य ग्रहण जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है कि आंशिक रूप से सूर्य को ढकेगा, पूरी तरह से अगर ढक लेगा तो total solar eclipse हो जाएगा, और अगर आंशिक रूप से ढकेगा तो आंशिक सूर्य ग्रहण होगा। जब चंद्रमा की परछाई सूर्य के पूरे भाग को ढकने की बजाय किसी एक हिस्से को ही ढके, किसी भी एक पार्ट को, छोटे से हिस्से को जब कवर करेगा, ऐसी कंडीशन में दिखाई देगा उस समय सूरज, अर्थात पूरा कवर न करके सूरज के एक विशेष हिस्से को अगर ढक ले चंद्रमा, तो ऐसी दशा में आंशिक सूर्य ग्रहण की स्थिति बनेगी। वैसे ही एक कंडीशन होती है वलयाकार सूर्य ग्रहण, जिसको कहते हैं एनुलर solar eclipse. यह स्थिति कब बनेगी? यह स्थिति तब बनेगी जब चंद्रमा पृथ्वी से दूर होता है। मैंने एक कंडीशन बताई थी पूर्ण सूर्य ग्रहण में, जब चंद्रमा पृथ्वी के नजदीक होता है तो पूर्ण सूर्य ग्रहण की कंडीशन बनती है, लेकिन जब चंद्रमा पृथ्वी के दूर होगा तब ऐसी स्थिति में आप एनुलर solar eclipse देख सकते हैं। चंद्रमा सूर्य को पूरी तरह ढक नहीं पाता और सूर्य का एक अग्नि वलय, रिंग ऑफ फायर की भांति प्रतीत होता है, जैसे यहां चित्र में आप देख सकते हैं। यहाँ पर एक विशेष हिस्सा अंगूठी के जैसा आपको दिखाई दे रहा होगा, ये हिस्सा सूर्य का कवर होने से शेष रह जाता है। इसको वलयाकार सूर्य ग्रहण या एनुलर solar eclipse के नाम से जाना जाता है। इसके बाद एक कंडीशन होती है हाइब्रिड सूर्य ग्रहण की। हाइब्रिड सूर्य ग्रहण, हाइब्रिड का मतलब ही हुआ कि दो कंडीशन एक सेम टाइम पर दो अलग अलग जगहों पर दिखाई देंगी। हाइब्रिड जो सूर्य ग्रहण होता है, इस समय आप देखेंगे सबसे दुर्लभ प्रकार का होता है। इस मामले में क्या होगा कि इसी सेम एक टाइम पर दुनिया के एक हिस्से में आपको पूर्ण सूर्य ग्रहण दिखाई देगा। पूर्ण सूर्य ग्रहण की कंडीशन क्या थी? जिस कंडीशन में पूरी तरह से सूर्य को कवर कर लेगा एक चांद, एक विशेष हिस्से में सूर्य पूरी तरह से कवर दिखाई देगा, नहीं दिखाई देगा। दूसरा एक होगा सेम उसी टाइम में कि इसमें सूर्य ग्रहण दिखाई देगा कुछ हिस्सों में, दुनिया के कुछ हिस्सों में पूर्ण सूर्य ग्रहण दिखाई देगा और दूसरे हिस्सों में वलयाकार, अर्थात ये वाली कंडीशन एनुलर solar eclipse दिखाई देगा। तो इस सेम टाइम पे पूर्ण सूर्य ग्रहण और वलयाकार सूर्य ग्रहण का एक साथ दिखाई देना, एक हिस्से में, एक हिस्से में दूसरा, इसको कहते हैं हाइब्रिड सूर्य ग्रहण। तो ये सूर्य ग्रहण के कुछ प्रकार होते हैं। अब बात करते हैं कि सूर्य ग्रहण कितनी बार लगता है। तो देखिए, एक बात आपको ध्यान देना है कि सूर्य ग्रहण जो है, पहली बात तो यह है कि अमावस्या के दौरान ही सूर्य ग्रहण दिखाई देगा। सूर्य ग्रहण का प्रभाव जो है वो अमावस्या के टाइम होता है। इसको आप इस तरह से समझें कि ये सूर्य है, यहां पर आप देखें ये चंद्रमा है और यहां पर आप देखें ये पृथ्वी है। तो दरअसल सूर्य का प्रकाश इस हिस्से में पड़ेगा, चंद्रमा के इस हिस्से में, तो ये हिस्सा तो प्रकाशित रहेगा, लेकिन ये हिस्सा जो होगा, जो दूसरा हिस्सा आप देख रहे हैं, इस हिस्से की बात करें तो यहां पर प्रकाश नहीं पड़ेगा और इस हिस्से में अंधकार रहेगा और पृथ्वी से यही हिस्सा दिखाई देगा। तो इसका मतलब कि अंधकार वाला हिस्सा ही पृथ्वी के हिस्से में आएगा। तो ऐसी कंडीशन में जो हिस्सा अंधकार का है वो पृथ्वी की तरफ है, इसका मतलब कि चंद्रमा नहीं दिखाई देगा। तो जब चंद्रमा नहीं दिखाई देगा तो वो कंडीशन क्या होती है? वो अमावस्या की कंडीशन होती है। और अमावस्या की कंडीशन में ही आपको देखेंगे कि सूर्य ग्रहण की स्थिति बनती है, अर्थात इस रेखा में जब आएगा चंद्रमा तो ऐसी कंडीशन में ही सूर्य ग्रहण की स्थिति होगी। तो अमावस्या उसके लिए एक आवश्यक दशा होती है। लेकिन अब आप सोच रहे होंगे अगर ऐसा है तो हर अमावस्या जो कि लगभग 29.5 दिन के बाद आती है, क्योंकि चंद्रमा पृथ्वी का चक्कर लगाने में लगभग इतने दिनों में एक चक्कर लगाता है, तो ऐसी दशा में हर अमावस्या को सूर्य ग्रहण लगना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि चंद्रमा जो है वो पृथ्वी का चक्कर लगाता है एक अपने कक्षा में, और साथ ही पृथ्वी चक्कर लगाती है सूरज का, इसकी एक अलग कक्षा होती है। तो दोनों की कक्षाओं में भिन्नता है, दोनों के ऑर्बिट में अंतर है, इस कारण भी कुछ भिन्नता दिखाई देती है। अब इस पे आप इसको समझें कि चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा उस तल में नहीं करता है जिस तल पर पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है। दोनों में भिन्नता है, कैसे है इसको समझ लें। तो देखिए ये चित्र आप देख रहे होंगे, सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की भी एक कक्षा है जो कि ये इस कलर से आपको दिखाई दे रहा है, नारंगी रंग से। और साथ ही पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की भी कक्षा है, और दोनों की कक्षाओं में जो अंतर है उसमें 5 डिग्री के कोण का भी अंतर है। ये 5 डिग्री का अंतर दोनों में आप देख सकते हैं, और साथ ही अलग अलग कक्षाएं हैं, लेकिन ये दोनों कक्षाएं एक दूसरे को क्रॉस करती हैं और इसको प्रतिच्छेदन बिंदु कहते हैं, जिसको नोड्स कहते हैं। तो ये नोड है और इसको मिलाने वाली रेखा को कहा जाता है लाइन ऑफ नोड। तो ध्यान रखिएगा कि नोड और लाइन ऑफ नोड ये दोनों कक्षाओं का प्रतिच्छेदन बिंदु होता है, और जब इसी लाइन ऑफ नोड में से, इसी नोड में से किसी भी एक नोड पर अमावस्या की स्थिति में चंद्रमा रहेगा तो उसी समय पूर्ण सूर्य ग्रहण की स्थिति उत्पन्न होगी। तो ये बात आप ध्यान रखेंगे, और ऐसा साल में 2 बार से 5 बार तक हो सकता है। अब इस सूर्य ग्रहण की जहां तक बात है, जो वर्तमान में सूर्य ग्रहण लगा है वो पूर्ण सूर्य ग्रहण है। इसको इतना दुर्लभ क्यों कहा जा रहा है, इसको आप जरा सा समझ लें। दरअसल देखिए, अम्ब्रा एक कंडीशन होती है और एक पेन अम्ब्रा होती है। इसको सामान्य भाषा में आप समझें तो अम्ब्रा का मतलब होता है कि जो वास्तविक छाया होती है किसी भी वस्तु की। कोई भी वस्तु अगर आप सिंगल लाइट में अगर रखते हैं तो उसकी छाया पड़ती है, एक वास्तविक छाया जो गाढ़ी होती है, और एक उसके आसपास की एक उप छाया होती है जो थोड़ी हल्की होती है। तो जो वास्तविक छाया होती है उसका एरिया कम होता है और जो उप छाया होती है उसका एरिया थोड़ा विस्तृत होता है, अर्थात उस छाया के आसपास और ब्रॉड एरिया में वो छाया फैली हुई होती है। तो जो वास्तविक छाया होती है, अम्ब्रा होती है, उसको आप समझें। दरअसल सूर्य की रोशनी जब पृथ्वी पर पड़ती है तो बीच में ये चंद्रमा है, और चंद्रमा का ये वाला जो एरिया है, यहां इतने एरिया पर वास्तविक छाया पड़ रही है, तो ये अम्ब्रा का एरिया हो गया। और साथ ही पेनम्ब्रा इसके बाहर का ये वाला एरिया है। तो जो अम्ब्रा का एरिया है, अर्थात जो मेन ये वाला एरिया है, इतने एरिया पर ही आपको ग्रहण दिखाई देगा। ये आप बात ध्यान रखेंगे। जो पूर्ण सूर्य ग्रहण है वो अम्ब्रा वाले एरिया पर ही दिखाई देगा, अर्थात जो ओरिजिनल जो कम एरिया वाली छाया है उसी एरिया में दिखाई देगा। और इस एरिया का जो क्षेत्रफल है वो बहुत कम है। अगर टोटल क्षेत्रफल के हिसाब से देखें तो 1% से भी कम है। और आपको पता है कि पृथ्वी के पूरे विशाल क्षेत्रफल में से ये एक क्षेत्रफल किस हिस्से पर पड़ेगा, वहां पर लोगों की आबादी है या नहीं है, इस बात पर निर्भर करेगा कि कितने लोग इस पूरे पूर्ण रूप से जो सूर्य ग्रहण है उसको देख पाएंगे। आपको पता है कि 70% भाग में जल है, और 70% भाग में जल के बाद भी जो बाकी हिस्से हैं, जो स्थलीय वाले हिस्से हैं, वो भी बहुत ऐसे हिस्से हैं जो निर्जन हैं, अर्थात जनसंख्या का जो घनत्व है या जनसंख्या का जो वितरण है वो बहुत कम एरिया पे है। तो ऐसे में इस 1% एरिया में वो एरिया कितना कवर होता है जहां पे जनसंख्या लोगों की रहती है, वो और कम हो जाएगा। इसीलिए इस घटना को जो पूर्ण ग्रहण दिखाई देने वाला एरिया है ये बहुत कम एरिया होता है, चूंकि वो अम्ब्रा का ही मार्ग होता है और वो किस एरिया में पड़ेगा, तो इस लिहाज से ये एक मोटा मोटी आंकड़ा प्रस्तुत किया जाता है कि एक जगह पर जहां पर पूर्ण सूर्य ग्रहण एक बार दिखाई दे लेता है तो लगभग 400 वर्षों बाद ही इसकी पुनरावृत्ति होने की संभावना होती है। इस लिहाज से यह बहुत दुर्लभ है।
और आपको बता दें कि ये जो पूर्ण सूर्य ग्रहण है, हाल ही में भारत का एक मिशन आदित्य L1 भेजा गया। इस लिहाज से भी महत्वपूर्ण है कि आदित्य L1 को सौर से संबंधित गतिविधियों के अध्ययन करने के लिए भारत की ओर से लॉन्च किया गया और ऐसे में उसको प्राकृतिक रूप से एक ऐसी घटना बहुत जल्द उपलब्ध हो रही है जिसके आधार पर आदित्य L1 भी अपने शोध को, अपने कार्यों को बेहतर तरीके से प्रस्तुत करेगा और ऐसे में यह भी देखना दिलचस्प होगा। तो ये पूरा का पूरा मामला था। और एक बात और कि ऐसा कहा जाता है, हमारे यहाँ प्राचीन समय से ही लोग ये कहते आए हैं कि जब ग्रहण लगता है तो ग्रहण के दौरान सूर्य को नहीं देखना चाहिए। उसका कारण यह होता है कि जो सूर्य का बाहरी हिस्सा होता है, जो कोरोना का पार्ट होता है, उस हिस्से में, जैसा कि आप जानते हैं सूर्य के कई लेयर्स होते हैं, तो जो सबसे बाहरी का हिस्सा होता है, चमकीला हिस्सा जो होता है, वो कोरोना होता है। कोरोना का अध्ययन करना भी आदित्य L1 का एक काम है और वो सामान्य रूप से बहुत चमकीला होता है और सामान्य दशा में सामान्य आंखों से हम उसको नहीं देख पाते हैं। लेकिन जब पूर्ण सूर्य ग्रहण की कंडीशन होती है तो ऐसी कंडीशन में कोरोना को देखा जा सकता है, लेकिन देखने से मना किया जाता है क्योंकि नंगी आंखों से देखने से उस वक्त उसमें से निकलने वाली रेज आपकी आंखों पर बुरा प्रभाव डाल सकती हैं। तो ये इस लिहाज से भी ये पूरा का पूरा संदर्भ महत्वपूर्ण था। उम्मीद है आपको संदर्भ समझ में आया होगा। अब चलते हैं हम अपनी परिपाटी अभ्यास प्रश्न की तरफ। उससे पहले आपको बता दें कि यूपीपीसीएस फाउंडेशन बैच सामान्य अध्ययन से संबंधित जो बैच है ऑनलाइन कोर्स के लिए, इसमें एडमिशन ओपन हो चुका है। 29 अप्रैल से कक्षाएं प्रारंभ हो रही हैं और नवीन पाठ्यक्रम पर आधारित इस कोर्स में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं और इससे संबंधित किसी भी क्वेरी के लिए आप कॉल कर सकते हैं 9311406441 पर। साथ ही अंत में इस प्रश्न का जवाब अगर आपने पूरे के पूरे संदर्भ को समझा तो सही और सटीक जवाब आप देंगे, हमें विश्वास है। निम्न कथनों पर विचार कर सही विकल्प का चयन करें। पूर्ण सूर्य ग्रहण, पहला कथन है कि पूर्ण सूर्य ग्रहण की स्थिति तब होती है जब पृथ्वी, सूर्य तथा चंद्रमा एक सीधी रेखा में हो। दूसरा कथन है यह स्थिति तब बनती है जब चंद्रमा पृथ्वी के निकट हो। इनमें से कौन सा कथन सही है आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो उम्मीद है आप सही और सटीक जवाब देंगे। लड़ते रहें, अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहें। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।